C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है। सफ़ा नंबर अट्ठावन, Sabaq-10, नज़्म शाम, नज़्म निगार शफ़ीउद्दीन नैयर।
हुई शाम सोने का वक्त आ गया, अंधेरा सा चारों तरफ छा गया। गया डूब पश्चिम में जब आफताब, उफुक पर चमकने लगा महताब। परिंद आशियाने में जाने लगे, मवेशी भी जंगल से आने लगे। फलक पर सितारे चमकने लगे, जवाहर की सूरत दमकने लगे। हैं सब साफ साफ और निखरे हुए, हर एक समत मोती से बिखरे हुए।
सफ़ा नंबर उनसठ।
चमकते भी हैं, झिलमिलाते भी हैं, तुम्हारे दिलों को लुभाते भी हैं। मुसाफिर ने खोली सरा में कमर, है परदेस में जो यही उसका घर। किसान अपनी खेती से फारिग हुए, उठा हल को कंधे पे घर को चले। हुआ इस तरह सारा बाजार बंद, के आंखें करे जैसे बीमार बंद। न आंधी न अब्र और न गर्दो गुबार, मज़ा देती है आसमां की बहार। गर्ज ये कि दुनिया में आई है शाम, खुदा ने अजब शय बनाई है शाम।
नज़्म निगार शफ़ीउद्दीन नैयर। एक, लफ्ज़ और मानी।
उफुक,
आसमान का किनारा जहां ज़मीन और आसमान मिलते हुए नज़र आते हैं।
आफताब,
सूरज,
महताब,
चांद,
परिंद,
चिड़िया, उड़ने वाले जानवर,
आशियाना,
घोंसला,
मवेशी,
पालतू जानवर, चार पैरों वाले जानवर जैसे गाय, बैल जो चारा खाते हैं।
फलक,
आसमान,
जवाहर,
जौहर की जमा, कीमती पत्थर,
समत, सरा,
तरफ, सराय, ठहरने की जगह। सफ़ा नंबर साठ।
फारिग होना,
किसी काम को पूरा कर देना, खाली हो जाना।
हल,
एक औजार जिससे किसान जमीन जोतते हैं।
अब्र,
बादल,
गर्द, गुबार,
धूल। धूल, खासकर वो धूल जो हवा में उड़ रही हो।
शय।
चीज़। दो, गौर कीजिए।
दिन और रात मिलाकर 24 घंटे होते हैं। इनमें सुबह और शाम की खास अहमियत है। सुबह होते ही हम अपने काम पर लग जाते हैं और शाम तक काम करते करते थक चुके होते हैं, इसलिए हमें आराम की ज़रूरत होती है। खुदा ने आराम करने के लिए हमें शाम जैसा अनमोल तोहफा दिया है। इसका फ़ायदा चरिंदो परिंद भी उठाते हैं।
तीन, सोचिए, बताइए और लिखिए।
अलिफ, नज्म में शाम होने की कौन सी निशानियाँ बताई गई हैं?
बे, शायर ने सितारों की तारीफ़ किस शेर में की है?
जीम, शाम होने पर मुसाफिर क्या करता है?
चार, इन मिसरों को सही लफ्ज़ों से पूरा कीजिए।
अब्र, लुभाते, मोती, जंगल, डूब, फारिग। अलिफ, गया, खाली जगह, पश्चिम में जब आफताब।
सफ़ा नंबर इकसठ।
बे, मवेशी भी खाली जगह से आने लगे। जीम, हर एक समत खाली जगह से बिखरे हुए। दाल, तुम्हारे दिलों को खाली जगह भी हैं। हे, किसान अपनी खेती से खाली जगह हुए। वाओ, ना आंधी ना खाली जगह और ना गर्दो गुबार।
पाँच, बताइए कि ये जुमले सही हैं या गलत।
अलिफ, सुबह को सोने का वक्त होता है।
सही या गलत?
बे, शाम को आसमान पर सितारे चमकने लगते हैं।
सही या गलत?
जीम, रात को बाज़ार खुला रहता है।
सही या गलत?
दाल, शाम को आफताब पश्चिम में डूबता है।
सही या गलत? छः, दिए हुए लफ्ज़ों के मुतज़ाद लिखिए।
शाम, अंधेरा, साफ, आफताब, आसमान, बहार, पश्चिम, परदेस।
सात, नज्म के वो मिसरे लिखिए जिनमें आफताब, जवाहर और सितारे के अल्फाज आए हैं। सफ़ा नंबर बासठ। आठ, दिए गए मिसरों के अल्फाज की तरतीब दुरुस्त करके खाली जगह में लिखिए।
महताब उफुक पर चमकने लगा।
सब हैं निखरे हुए और साफ साफ।
सारा बाज़ार इस तरह बंद हुआ।
जैसे बंद के करे बीमार आँखें।
ना गर्दो गुबार और न आंधी न अब्र।
नौ, यहाँ कुछ अल्फाज दिए जा रहे हैं। इनमें जो इस्म है उनके गिर्द दायरा बनाइए।
आफताब, मज़ा, अंधेरा, जंगल, आशियाँ, जाना, मुसाफिर, निखरना, चमकना, शाम।
दस, यहाँ कुछ तस्वीरें दी गई हैं। इन तस्वीरों पर दो दो जुमले लिखिए।
इस तस्वीर में आसमान में चाँद दिखाया गया है।
इस तस्वीर में एक घर दिखाया गया है। सफ़ा नंबर तिरसठ।
इस तस्वीर में किसान को कंधे पर हल लिए दिखाया गया है।
ग्यारह, खुशखत लिखिए।
पश्चिम, निखरे, लुभाने, आँखें, गर्ज।
इसी के साथ ये Sabaq यहीं पर ख़त्म हुआ। अभी आप सुन रहे थे Sabaq-10 नज्म शाम। समय रिकॉर्डिस्ट बटीलैंग लिंगदोह, समय फनकार परवेज गौहर और शिमाइला परवेज। एडिटिंग हिदायतकार और तख्लीककार विमलेश चौधरी। पेश करदा C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.